ओम सिरी गने साय नमदूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार नवंबर सुक्रवार के रासी फलके बारे में कि है दिन तुलाराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए शुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है घरिलू छेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके दुआरा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तथा परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सैयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साती सात आज आप बहार की गति विदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबत तरीके से अपने कार्यों को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्थ होगी तथा आये के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत हो प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रख रखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्तन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा परसनल्टी में बहुत अच्छा स मर्स करें साथि प्रते कारय को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावश्क है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्छा अपने व्यक्तिकत कारों पर अधिक ध्यान केंद्रित करें बच्चों की तरफ से चली आ रही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस्तिती रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी विसेस रूची रहेगी इसकी वजह से आप सम्मानित भी हूंगे विद्ध्यार्तियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी। गुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रखें, उनका आशिरवाद वे शयोग आपके लिए भग्य उदे का निर्मान करेगा, घर में कोई धर्मिक कर रहे आज संपन हो सकता है, जिससे घर में शकारतमक उर्जा का वास होगा, दोस्तों बात कर लेते हैं किसी भी कार्य को करें, अपने आप पर भरोसा करते हुए आर्थिक लेंदेन में सावधानी रखें, कभी कभी आपकी लापरभाही की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं, जिसकी वज़े से स्वभाव में भी एकरण ही गुस्सा व चिर्चना पन रह सक आएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती हैं, कोई पुरानी नकार अतमक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस्तिदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका भी आज लग रही हैं, दोस्तों अपने सम्मान की देखवाल आप श्वेम करें, चोरी होने, अत्वा खोने की संभावना आज लग रही है, प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिस्तिदार अत्वा भाई के साथ कोई कहा सुनी होने की भी आज आसंका हैं, थोड़ा सावधान रहें, साथी साथ कोई भी उपलब्दी आज मिलने पर तुरंती ही उस कार्रे को करें, ज दोस्तो ध्यान रहें कि आज घर्चों की भी अधिकता रहेगी, साथी साथ किसी पडोसी के साथ ही इसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती हैं, करूद की अपेक्छा सांती पूर्ण तरीके से मामला सुल जाएं, दोस्तो स्वयभाब में धहरें वे नर्मी बनाकर आप रख जल्दबाजी आपके और आपके परिवार के लिए नुकसान दायक साबित हो सकती हैं, जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता हैं, थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं, दोस्तो आज प्रेम संबंदों को लेकर कुछ नया माहूल आपको देखने को मिल सकता है, दोस्तो साथी साथ आपके कारों में जीवन साथी का सयोग आपके लिए लाबदायक रहेगा, तथा आपक जीवन आज शुक में रहेगा, प्रेम संबंदों को मर्यादित बना कर रखना अतियावशक है, दोस्तो साथी साथ विस्तता के बापजूद कुछ समय परिवार वालों के साथ मनोरंजन वे आमोद प्रमोद में व्यतित करें, इस से सभी को प्रसंद ता मिलेगी, दोस्तो आज आपको सफलता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आज आप नई योजनाएं बनाएंगे, प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेस कर सकते हैं, जो भविस्ते के लिए आपके लिए काफी लाबदायक रहेगा, दोस्तो साथ साथ कार्य छित्र में सहयोगियों और क सभी निर्णे आप स्वैम ही लें, क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है, वविस्ते एक छित्र में सभी काम आज सोचारों रूप से चलते रहेंगे, जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे, साथ साथ नोकरी प लब्दियां प्रदान कर सकते हैं, जिसकी वज़े से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा, विध्यारतियों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छा रहेगा, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं, दोस्तों आज स्वास्थ को लेकर आप आपके लिए इस्तितियां काफी सामान ने रहने वाली हैं। आज किसी तरह की कोई स्वास्त सम्मंदित समस्या उत्पन होनी की कोई संभावना नहीं है। आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा। जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उरज जावान महसूस करेंगे। दोस्तों साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। आप उसमें दो लॉंग भी डालने, या दोस्तों दीपक जलाते समय मनीमन आपको यह कामना करनी हैं कि भविश्य में आपके घर में कोई भी धन हानी का सामना ना करना पड़े, या दोस्तों ऐसा करने से मा लक्षमी आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी, जो भी धन मन्दित आपके चीवन में परिशानिया चल रही हैं, समस्त परिशानियों का अंत करेंगी और आपके घर में धन शुक्षम पत्ती का वाश होगा, मा लक्षमी आपके घर में वाश करेंगी, या दोस्तों आप इस प्रिकार इस उपाय को अवश्य करें, आपको अवश्य ही सुबु फलो की प्राप्ती होगी या दोस्तो मालक्षमी कासिरवाद आपको प्राप्त हो सच चिदल से कमेंट स्बोक्स में जै मालक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद